प्रदेश भर के आंगनवाडी करमचारियों ने नया फर्मान जारी किया है जिसके तहत वे प्रते दिन अपनी ड्यूटी पर पहुँच कर विभागी अधिकारियों को अपनी लोकेशन सेंड करेंगे प्रदेश भर के आंगनवाडी करमचारियों ने सरकार के इस निर्निया का विरोध करती हुए कहा कि अधिकांश आंगनवाडी वरकरों के पास स्मार्टफोन नहीं है जो भी दूटी ताइम के बाद की है और उसमें ये मांग की थी अधिकार योने कि सभी वरकर्स और हलपर्स ने जो है 24 तारिक को अपने सैंट्रों में जाकर वहां की लोकेशन अपने मुबाइल समें टैप कर लिए तो हमारी सरकार से ये गुजारिश है कि हम काम करने के लिए मना ने कर दी कोई भी वरकर हल पर हमारी मांग ये सरकार से कि या तो हमें स्मार्टफोन दिये जाए हमें डाटा दिया जाए सिम दी जाए तभी तो हम विदरी जार्ज हमें ये सब जो है उपकरन उपलब्त कराए जाए तभी हम अपना काम आग्गे सुरू करें और कुछ वरकर्स जो है हमारी जो कम पड़ी लिखी है जोनको फोन तक नहीं जलाना आता तो वो अपनी डाटा लोकेशन कैसे टाप कराएंगी तो हमारी जो मांग ये सरकार से वह ये हैं और दूसरा हमारा जो है हड़ताल का नोटिस जो है पहले तो हम अपना ग्यापने इ प्लक्ष में जो है पूरा अंदोलन चलेगा तीन दिन का और नो तरिको हमारा जेड़ बरों अंदोलन है जो हर साल हम मनते अपनी मांगों को ले कर सरकार ने जो है सितंबर महिन्य में दो हजार उसमें अठावा में एक हमारा जो है मांदेग में ब्लोत्री करें ही कि 500 और आप यह देखें भी आजकल जो क्रोना में हमारी पूरे विशप में ठाली हुई है उसमें भी जो है अंगलमारी वरकर्स और हलपर को वन कैतागीर पर रखा गया है लेकिन उसके लिए भी जो है वरकर हलपर को कोई वेतन नी दिया जा रहा है उनकी शुरक्षा की कोई वे जैसे करेंगी उनके घर पर अगर प्रोटी के दुराना किकी को हमारी रिखायर हमारी को को कोई आश्वाशन नहीं है उसके बच्चोपा कोई पालन कोशन नहीं सरकार देजारा हमारी क्या है कि जो भी हमारी में का मांदे अगे का रहे गांगे नहीं यम्नानगर ब्यूर रिपोर्ट येस टीवी से अन्ने खबरों के लिए जुड़े रहें येस टीवी के साथ